हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में अडानी ग्रुप के ऊपर। एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आई है अडानी ग्रुप के लिए। डेफिनेटली थोड़ी सी पॉजिटिव हम कह सकते हैं बिकॉज लगातार जो नेगेटिव ही नेगेटिव न्यूज़ निकल के आ रही है उसके बीच में कोई पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आना ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा बिकॉज कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर और जो न्यूज़ आई है वो तो डेफिनेटली सबसे पहले कवर करते ही है। सो फ्रेंड्स देख लीजिए न्यूज़ क्या है। Adani promoters prepay 1.1 billion dollar release pledge shares. इसका मतलब क्या है दोस्तों? लगातार देखिए हम बात सुनते क्या है कि अडानी ग्रुप के जो शेयर्स है वो काफ़ी ज़्यादा प्लेज है और डेफिनेटली अगर कंपनी शायद ही उसको रीपे कर पाएगी। बेसिकली जो अपना उन्होंने लोन लिया है on the basis of pledge shares, basically वो किस तरह से कंपनी जो है वो उसको चुका पाएगी, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। लेकिन आज अडानी ग्रुप ने किया क्या? देखिए ये पहले भी सोर्सेज की तरफ से न्यूज़ निकल के आई रही थी कि अडानी ग्रुप अपना प्री पेमेंट कर सकता है। प्री पेमेंट का मतलब क्या होता है, सबसे पहली बात तो ये समझिए। प्री पेमेंट का मतलब है ये है कि दोस्तों जो मैच्योरिटी की डेट है, जो भी लोन की डेट होगी बेसिकली, वो अभी तक आई नहीं है, लेकिन जो कंपनी के प्रमोटर्स है वो पहले ही अपना जो लोन है वो चुका रहे हैं। तो ये खबर बहुत इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने प्री पे किया है, इस वर्ड को हाईलाइट करिएगा। सो देखिए 1.1 बिलियन डॉलर उनके द्वारा जो आ, पैसा है वो बेसिकली प्री पे कर दिया गया है और प्लेज शेयर्स को उसके द्वारा रिलीज किया जाएगा। तीन कंपनीज के बेसिकली कंपनी ने अपने one point one one four billion dollar जो है वो चुकाए हैं, जिसमें जो नाम निकल के आते हैं वो है Adani ports and special economic zone, Adani green energy और अडानी ट्रांसमिशन। तो ये कह सकते हैं कि दोस्तों कंपनी जो है वो तीन कंपनीज के बेसिकली जो प्लेज होल्डिंग है वो कम करती हुई नजर आ जाएगी इसी तौर पे। और कंपनी ने क्या कहा है सबसे पहले तो ये समझिए, कंपनी ने साफ साफ कहा है तो conglomerate said that in light of recent market volatility, उन्होंने बोला कि जो बाजार हाल ही में चल रहा है, जो बाजार में लगातार वॉलेटिलिटी है, गिरावट बन रही है, मार्केट चाहता, प्रमोटर्स ने जो डेफिनेटली कमेंट कमिटमेंट कर रखा है in continuation of the promoters commitment to reduce the overall promoter leverage back by Adani listed company shares. उन्होंने ये कहा है क्योंकि लेवरेज काफ़ी है और प्रमोटर्स ने विश्वास दिला रखा है, कम प्रमोटर्स का एक कमिटमेंट है कि वो अपनी जो प्लेज होल्डिंग है उसको कम करेंगे, अपने लेवरेजेस को कम करेंगे। और इसी के लाइट में कंपनी ने ये फैसला लिया है कि उन्होंने प्री पेमेंट किया है बेसिकली अपने सर्टेन प्लेज होल्डिंग्स का। सो, इसमें दोस्तों जो नाम निकल के आया वो तो आपको पता ही है, लेकिन कितना कितना किया गया है वो भी डेटा हमारे पास है। तो इसमें करीबन Adani Ports का 168 मिलियन शेयर्स, 168 मिलियन शेयर्स जिसकी मैच्योरिटी जो सितंबर 2024 थी वो आज ही उनके द्वारा प्रीपेमेंट कर दिया गया है। और जो अब स्टेक है वो करीबन 12% से कम कर दी गई है। 12% स्टेक जो है वो जो प्लेज थी वो अब कम हो जाएगी आफ्टर दिस प्रीपेमेंट। फिर आता है दोस्तों यहाँ पे Adani Ports के बाद अडानी ग्रीन एनर्जी, जिसकी करीबन 3% स्टेक थी, करीबन 27.56 मिलियन शेयर्स, अब इसकी भी होल्डिंग कम हो जाएगी प्लेज की। और आखिरी अडानी ट्रांसमिशन, जिसकी 11.77 मिलियन शेयर्स की प्लेज होल्डिंग थी, अ, अभी प्लेज होल्डिंग कम की गई है बेसिकली, जो करीबन 1.4% स्टेक दिखाता है। यानी बची कितनी है स्टेक हम ये भी देख लेते हैं। तो एज ऑफ दिसंबर 2022 and Adani Ports had 17.31 stake pledge, after this release it will become down to 5.31%। इसका मतलब क्या है कि अभी भी 5.31% की स्टेक जो है वो प्लेज रखी गई है, 17.31% जो स्टेक है वो प्लेज से हटा दी गई है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। यानी 17.31 थी, 12% कम की गई, तो उसका मतलब है, अब यह है कि 5.31% ही स्टेक जो है वो यहाँ पर प्लेज आपको देखने को मिलेगी Adani Ports की। ये अगर बात करें अडानी ग्रीन की इसमें, तो अडानी ग्रीन की पहले थी 4.36, अब हो चुकी है 1.36, ये इंपॉर्टेंट है। अडानी ट्रांसमिशन की थी पहले 6.62, अब उससे हो चुकी है 5.22। तो इतनी इतनी होल्डिंग अभी भी प्लेज नजर आती है। डेफिनेटली कंपनी ने अभी तीन ही अपने शेयर्स की प्लेज होल्डिंग जो है वो कम की गई है। अब देखिए न्यूज़ बहुत सारी निकल के आती है, राइट, लेकिन इसका इम्पैक्ट देखते हैं स्टॉक्स पे। तो इसका एक बहुत बड़ा असर तो Adani Ports पे ज़रूर पड़ रहा है, बिकॉज Adani Ports करीबन 8-9% के आसपास ऊपर आ चुका है और एट डे हाई ट्रेड कर रहा है। अडानी ग्रुप के फ्लैगशिप कंपनी Adani Enterprises करीबन 10 रुपये ऊपर, 11 रुपये ऊपर ट्रेड कर रहा है। आज भी एक बड़ी गिरावट के साथ खुला था। अडानी ग्रीन के अंदर कोई भी इसका रिस्पॉन्स नहीं है और सबसे बड़ी बात तो यही है कि सर्किट लिमिट भी इसकी चेंज हो चुकी है, बस 5% ही रह गई है। और अडानी ट्रांसमिशन में भी लोअर सर्किट पे ही ट्रेडिंग हो रही है, करीबन 1256 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, 10% का लोअर सर्किट लगा हुआ है 139.60 पे। सो कह सकते हैं कि जो मेजर आपको यहाँ पर तेजी बनती हुई नजर आ रही है वो तो सिर्फ Adani Ports पे आ रही है और Adani Ports कह सकते हैं अभी डेज हाई पे बेसिकली ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है और इस न्यूज़ के बाद स्टॉक में और भी तेजी जो है वो बनती हुई नजर आ रही है। बट अडानी ग्रीन और Adani Ports के, सॉरी अडानी ट्रांसमिशन के अंदर कोई खास इसका रिफ्लेक्शन देखने को नहीं मिल रहा है। बट Adani Enterprises ज़रूर दोस्तों प्लस में आ चुकी है। आज शुरुआत में लोअर सर्किट, लोअर सर्किट की तरफ चला गया था शेयर और उसके बाद वापस से ऊपर गया, फिर वापस से थोड़ा-थोड़ा कर करके अभी भी करंट कह सकते हैं डेज हाई की तरफ मूव करता हुआ नजर आ सकता है स्टॉक। सो राइट, अब दोस्तों देखिए स्टॉक्स पे न्यूज़ तो बहुत सारी आ रही है, राइट। अडानी ग्रुप पे आज ये न्यूज़ निकल के आई थी मिंट के द्वारा कि बैंक्स में let Adani group use sanction loans. अब ये न्यूज़ निकल के आई तो डेफिनेटली ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी क्योंकि अगर अडानी ग्रुप को दोस्तों सैंक्शन लोन्स मिल जाते हैं तो वो डेफिनेटली बैंक्स का जो एक्सपोजर है वो तो डेफिनेटली बढ़ेगा ही बढ़ेगा। बट इससे इंपॉर्टेंट क्या है कि domestic lenders do not plan to cut off the conglomerate from utilising sanction but unused credit lines. ये इंपॉर्टेंट बात है कि अनयूज्ड क्रेडिट लाइन जो है वो यूज कर पाएंगे। Fear their action could backfire and lead to default, four banker said, ये दोस्तों बेसिकली कहा गया। सो ये भी एक तरीका होता है कि लोन इस तरह से दे दे कि क्रेडिट लाइन पे दे दे, क्योंकि एक्सपोजर ऑफ बैंक अभी भी कहा तो यही जा रहा है कि is not at risk. And definitely आपको मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था कि रिस्क पे तो नहीं है, इसमें भी कोई दोहराए नहीं है, कोई झूठी बात नहीं है, कुछ ज़्यादा ऐसा ज़रूर देखिए। अब पॉलिटिकली बहुत सारी चीज़ें हो जाती है, हम पॉलिटिकल पे नहीं जाएंगे, कुछ चीज़ें सही भी है, कुछ चीज़ें गलत भी है। अब डेफिनेटली उसको जस्टिफाई हम नहीं करेंगे कि what is politically right और रॉन्ग, बट ये है कि हाँ सच तो यही है कि अभी भी बैंक्स बहुत रिस्क पे नहीं है। ऑलमोस्ट सब बैंक्स ने इनके लिए एसेट्स को देखिए एसेट्स पे लोन दे रखे हैं और ज़्यादातर लोन्स जो अडानी ग्रुप के हैं वो फॉरेन लोन्स के, तो ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आज जो अडानी ग्रुप को एक बड़ा झटका लगा था वो ये था कि after Credit Suisse and Citigroup, Standard Chartered ने भी मना कर दिया था कि वो अब अडानी बॉन्ड्स यूज नहीं करेंगे एज ए कोलैटरल। अगेन ये रिपोर्ट थी, कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं कर सकता इस खबर की, बट अगर दोस्तों ऐसी रिपोर्ट्स निकल के आती है तो वो अनडाउटेडली मार्केट को तो डैमेज करती ही करती है। सो अब यही दोस्तों खबर थी कि स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने ये साफ साफ कह दिया कि वो बॉन्ड्स एक्सेप्ट नहीं करेंगे अडानी ग्रुप फर्म्स के as collateral on margin loan. ये दोस्तों बात बताई गई थी और ये ईटी नाउ टेलीविजन चैनल पे रिपोर्ट किया गया था, यानी मिंट भी इनको यहाँ पे क्योट कर रहा है। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखिए अगर इस प्रकार की बातें कही जाती है तो ये डेफिनेटली कह सकते हैं कि थोड़ा सा जो इन्फॉर्मेशन निकल के आती है मार्केट्स में धीरे धीरे करके वो और ज़्यादा डैमेज कर देती है स्टॉक को। और ये न्यूज़ निकल के आई थी कि यहाँ पर जो लेंडर है अब वो डेफिनेटली बॉन्ड्स के जरिए अडानी ग्रुप को पैसा जो है वो लेंड जो है वो नहीं करने वाला है। ये न्यूज़ बेसिकली रिलीज हो चुकी थी। बाकी फ्रेंड्स एक और बड़ी न्यूज़ निकल के आई थी आज कि सेबी ने बेनिफिशियल ओनरशिप डिटेल्स मांगी है फ्रॉम फॉरेन इन्वेस्टर्स, और फॉरेन इन्वेस्टर्स बेसिकली उनसे मांगी गई है कि कौन कौन से फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है वो अडानी ग्रुप के अंदर होल्ड करते हैं। अब देखिए जो सेबी है उन्होंने ये लिखा है कि written to various custodian banks asking for details on beneficial owners of offshore funds and foreign portfolio investors, ये साफ साफ कहा गया। अब अगेन अडानी ग्रुप का इसमें कोई नाम लिया नहीं जाता है, बट अगेन आपको पता ही कि अगर सेबी उस पर काम कर रहा है तो पता ही है कि किस ग्रुप के खिलाफ काम कर रहा है, फिर किस ग्रुप को जो ऊपर आरोप लग रहे हैं उसके यहाँ पर डेफिनेटली सबूत जुटा रहा है। अब यही अगर हम देखेंगे तो सेबी ने कस्टोडियन बैंक से मांगा है beneficial owners of offshore funds, because काफ़ी ज़्यादा आरोप लगे कि ऑफशोर एंटिटीज़ बनाई गई है अडानी ग्रुप की तरफ से और वो पैसा वापस से स्टॉक्स के अंदर लाया जा रहा है ताकि स्टॉक को पंप कर सके। तो अगेन ये अगर न्यूज़ निकल के आती है तो डेफिनेटली उसको समझना बहुत ज़रूरी होता है। बट ये भी है कि सेबी ने कस्टोडियन बैंक से पूछा भी था कि कौन कौन से जो फॉरेन बैंक्स है वो मैनेज करते हैं फ्लोज फ्रॉम एफ पी आईज, ताकि पता चल सके कि investors by March and share the details of their findings by end of September. ये दोस्तों सेबी का बेसिकली मूव था, बट देखना होगा कि अभी यहाँ पे क्या और खबर निकल के आती है, बिकॉज ये मैटर जो है काफ़ी कॉन्फिडेंशियल रखा गया है और डेफिनेटली इस कंडीशन के ऊपर अभी कहना सही नहीं होगा। बट अगेन यहाँ पर जो न्यूज़ निकल के आई है वो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट है अडानी ग्रुप के लिए भी। तो देखना होगा कि आगे और किस प्रकार से चीज़ें बैठती है। इसमें दोस्तों एक बात तो साफ है कि अभी भी अडानी ग्रुप के लिए चीज़ें जो है वो सही नहीं हो रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बिकॉज आज आप स्टॉक के सारे स्टॉक्स के अंदर रिकवरी थोड़ी देख रहे हैं, भले अडा, Adani Ports चल रहा है, लेकिन बाकी अगर आप शेयर्स को ढूंढने जाएंगे Adani Ports और जो दो तीन स्टॉक चल रहे हैं वो है अंबुजा एसीसी। Adani Enterprises जरूर आज रिकवर होता हुआ नजर आया, बट अभी भी Adani green, Adani power, Adani transmission, A W L, फिर हम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा A T G L, Adani total gas और एन डी टी वी, ये सारे स्टॉक्स के अंदर अभी भी लोअर सर्किट लगते जा रहा है। तो अगर ये लगातार अभी लोअर सर्किट पे ट्रेड करेंगे तो चीज़ें सही नहीं हो पाएगी। मूड माहौल जब तक सुधरेगा नहीं, जब सारे शेयर्स रिकवरी दिखाना चालू होंगे। बट अगेन आप कह सकते हैं कि in the light of negative कुछ ना कुछ पॉजिटिव निकल के भी आ रहा है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो आई थिंक अब देखना होगा। अभी भी मुझे लगता है कि यहाँ पर in terms of valuation wise इसको जस्टिफाई करना बहुत मुश्किल है, बट याद रखिएगा अडानी ग्रुप के लिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? बिकॉज कंपनीज जो है वो अपने क्यू थ्री के नंबर्स पेश करने वाली है। तो बहुत सारी कंपनीज जो है अडानी ग्रुप की वो अपने क्यू थ्री के नंबर्स पेश करेगी, तो उस पर बाजार की निगाहें बहुत ज़्यादा रहने वाली है। तो इस वीडियो में तो इतना ही था। बाकी आपको क्या लगता है क्या अडानी ग्रुप रिकवर कर पाएगा, comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you friends for watching this video.